दोस्तों अगर आभी केल रहूल को एक शांदार खिलाडी मांते हैं तुमारी इस वीडियो को लाइक जरूर केज़ेगा दोस्तों भारत और साथ अफरीका के बीच में एक बड़ी टेस्टर सीरीज शुरुबात हो चुकी है और इस सीरीज के पहले मुकाबले में भारती टीम बहुत ही शांदार फॉम में आगे बढ़ते हुई नजर आ रही है इसे देखकर ऐसा लग रहा है कि वो इस सीरीज में शांदार बढ़त बनाने में काम्याब रहेंगे लेकिन एक तरफ जहां पहले दिन भारती टीम ने शांदार प्रदशन करके दिखाया था तो वहीं दूसरे दिन का मुकाबला पूरी तरह से बारिश के नाम चड़ गया था जिसके बाद अब भारती टीम की ओर से तीसरे दिन एक शांदार खेल देखने को मिल रहा है अब भारती टीम सेंक्चूरियन के स्पोर्ट्स मैदान में खेलने के लिए उतरी तो ऐसा प्रदशन शुरू किया जिसके बारे में साउथ अफरिका की टीम ने कभी सपने में नी सोचा होगा दोस्तों आपको बता दे कि इस मुकाबले में विराट कोहली ने टॉस जीत कर पहले बल्ले बाज़ी करने का फैसला किया वहीं दूसरे सतर में इन दोनों ही बल्ले बाज़ों ने अपनी सूच बूच से पारी को आगे बढ़ाया और पहले विकेट के लिए भारती टीम की श्रत की साज़ेदारी पूरी की हाला कि 117 रन के स्कोर पर भारती टीम को पहला जटका मैंक अगरवाल के रूप में लगा इसके बाद केल राहू लड़ने टीम की जिम्मदारी को समालते हुए स्कोर को आगे बढ़ाने का काम किया और दूसरे सत्र में ही कप्तान कोहली के साथ मिलकर भारती टीम को मजबूत इस्तिती में पहुँचाने का काम किया और दोनों ने मिलकर भारती टीम को मजबूत इस्तिती में पहुचाने के लिए काफी समझदारी भरी बल्ले बाजी दिखाई जिसके चलते भारती टीम का दूसरे सत्र की समापती होने तक स्कोर 157 रंड पहुंच गया था इसके बाद तीसरे सत्र में विराड कोहुली के आउट होने के बाद अजिंक रहाने और केल राहुल के बीच में हुई अर्द शत्यकी साजेदारी की बदावलत पहले दिन का खेल समापत होने तक भारती टीम का स्कोर 272 रंड पहुंच गया था जिसके बाद खेल को तीसरे दिन आखे बढ़ाया गया और भारती टीम के दरब से बल्ले बाजी करने उत्रे केल राहुल और अजिंक रहाने की जोड़ी टीम के स्कोर को आगे बढ़ाने में कामियाब नहीं हो सकी और केल राहुल चौथे ओवर में आउट होकर पविलिन ल दिखाए दिये दोस्तों एक एक करके सभी भारती बल्ले बाज आउट होकर पविलिन की ओर जाते दिखाए दिये और आखरी विकेट के लिए जस्प्रीत बुमरा और मुहमद सिराज ने 20 रन जोड़े और उसके बाद जस्प्रीत बुमरा आउट हो गया जिसकी वज़ह से टीम पहले सत्र में एक विकेट के नुकसान पर मात्र 21 रन ही बना सकी वो इसके बाद लंच की शुरुवात होते ही मुहमद शमी ने खतरनाक रूप से गिंदबाजी करते हुए कीगन पिटिर्सन को बोल्ड करके अफरीकी टीम को दूसरा जटका दे दिया इसके बाद 12 ओवर में तीन विकेट के नुकसान पर 30 रन पहुंच गया था हाला कि डस्टन की बल्ले बाजी को देखकर ऐसा लग रहा था कि वो पारी को सम्हालने में काम्याब रहेंगे लेकिन अगले ही ओवर की पाचवी गेंद पर मुहमद शिराज ने उन्हें तीन रन के निजी स्क जालने की कोशिश की लेकिन तभी गेंद बाजों में बड़ा बदलाव करते हुए विराट कोली ने शर्दुल ठाकुर को बुलाया और उन्होंने आते ही 33 वे ओवर की पहली ही गेंद पर कुंटन डिकॉव को बुल्ड करके भारती टीम को एक और सफलता दिलाई जिसके च पन के हाथों कैच आउट कराकर छटवी सफलता टीम को दिलाई जिसके बाद बल्ले बाजी करने उधरे मार्को जेंसन ने काफी डिफेंसिव तरीके से विकेट को रोकने की कोशिश की तो वहीं 45 वे ओवर में मुहम्मद शमी की गेंद पर चौका जड़कर बावुमा ने अपना 16 अर्द शमी तक पूरा किया लेकिन मुहम्मद शमी ने उनकी इस पारी को अगली ही गेंद पर समाप्त कर दिया और इस मुकाबले का अपना 4 विकेट हासिल किया और उनकी शांदार गेंद बाजी की वज़े से अफरीकी टीम ने 1500 रन के पहले ही अपने 7 विकेट ग चाहिए सकती है जो कि अफरीकी टीम के लिए बहुत बड़ी मुश्किल बनने में कामियाब होगा लेकिन दोस्तों आप सभी को क्या लगता है कि क्या भार्थी टीम इस मुकाबले में जीत हासिल करने में कामियाब हो सकेगी या फिर नहीं इस बात कर जबाव होए नीजी ऐसी ही खबरों के लिए सब्क्राइब कीजिए हमारे यूट्यूप चनल को धन्यवाद